हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आपका स्वागत है आपके परिवार Study technique में। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि अच्छे होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे परामर्श की अवधारणा, अर्थात परामर्श क्या होता है, जिसको इंग्लिश में कहते हैं दोस्तों Councelling. बहुत से लोग, आप लोग भी कैरियर Councelling के लिए कहीं ना कहीं गए होंगे, ठीक, अपने फ्यूचर के बारे में Councelling करने के, जैसे कि हाई स्कूल आपने पास कर लिया, इंटर आपको कैसे पढ़ना है, या आपने क्लास एट्थ पास कर लिया, मतलब कक्षा आठ आप पास कर गए हैं, आपको नौ में एडमिशन लेना है, तो आप किसी न किसी के पास राय लेने जाते हैं, सलाह लेने जाते हैं। तो दोस्तों आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे कि हमारा विशिष्ट बच्चों को या विशिष्ट बालकों को ये परामर्श क्यों दिया जाता है और ये उनके लिए कितना उपयोगी और कितना लाभकारी सिद्ध होता है। दोस्तों आज हम इस वीडियो में इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं। दोस्तों उसके पहले कुछ बातें आपसे डिस्कशन करना है। दोस्तों समावेशी शिक्षा में लगभग आपका दो से लेकर के तीन चैप्टर बचा है। दोस्तों मान लीजिए आपका तीन चैप्टर पूरा पूरा बचा है, ये आपका एक चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, इसके बाद दो चैप्टर और बचेंगे, ठीक है। तो आप मान लीजिए कि टोटल आपका लगभग लगभग सात से आठ वीडियो में आपका पूरा ये सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा समावेशी का। अगर आप लोग चाहें तो इसका एक मैराथन क्लास करवा दिया जाए, ठीक। अगर आप लोग कहेंगे तो ऐसे एक छोटा छोटा वीडियो तीस मिनट का, पच्चीस मिनट का आपके साथ फुल डिस्कशन के साथ जो है किया जाए। दोस्तों मैराथन में क्या होता है कि दोस्तों कोई चीज़ ने दिल से नहीं पढ़ा मिलता है, मतलब जैसे लंबा सिलेबस होता है उसको खींचना पड़ता है, और इसमें क्या होता है छोटे-छोटे क्लासेज में एक एक चीज़ आपको पूरा अच्छे से समझा दिया जाता है। तो ये दोनों आपको बेनिफिट होगा, तो आप लोग जैसा चाहेंगे वैसा पूरा कराया जाएगा। दोस्तों ये दोस्तों आपका समावेशी शिक्षा कंप्लीट होने के बाद हम इसके बाद दोस्तों शुरू करेंगे आपका सामाजिक अध्ययन। सामाजिक अध्ययन का दोस्तों अगर आप लोग कहेंगे तो मैराथन की क्लास लगा दिया जाएगा, या तो कहेंगे चैप्टर वाइज ही आपका क्लास चला दिया जाएगा। तो जैसा आपको पसंद हो दोस्तों कम जो है यहाँ पर कमेंट करके आप लोग जरूर बताइएगा कि आपको कैसी क्लास चाहिए दोस्तों। तो उम्मीद है कि आप लोग जो है कमेंट करेंगे और अपनी राय को देंगे यहाँ पर कि कैसी क्लास चाहिए कि आपका सिलेबस टाइम जो टाइम से दोस्तों आपका कंप्लीट हो जाए। और आपका दोस्तों मैथ का रिवीजन कराना है दोस्तों पूरा, तो आप लोग मैथ की क्लास कब से लेना चाहते हैं दोस्तों, कब से आपका रिवीजन कराएं मैथ। अगर आप लोग नहीं देखा हो थर्ड सेमेस्टर की मैथ दोस्तों, एक हमारा मैराथन का वीडियो है, वो दोस्तों पुराना वीडियो है। अगर आप लोग कहेंगे थोड़ा सा और उससे उससे अच्छे लेवल के क्वेश्चन का प्रैक्टिस आपको करा दिया जाएगा। तो आपको जैसा पसंद हो दोस्तों कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा, बताइएगा आपको कैसा वीडियो चाहिए, आपको किस किस विषय का वीडियो चाहिए दोस्तों। चलिए दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं आपका क्या, क्या दोस्तों परामर्श। तो परामर्श को इंग्लिश में कहते हैं Councelling, ठीक है दोस्तों, क्या कहते हैं Councelling.
तो Councelling कहते हैं, Councelling होता क्या है, इसको हिंदी में कहते हैं हमारा सलाह, राय, मशवरा, सुझाव, ठीक, देना या लेना। ठीक, मतलब जब हम किसी को कोई सलाह देते हैं, कोई राय देते हैं, कोई मशवरा, सुझाव, आप लोग जानते होंगे, ये सब आप लोग भाषा सुने होंगे, तो इसी को हम दोस्तों Councelling कहते हैं। ठीक है, अब ये क्या होता है और कैसे दिया जाता है, पहले इसको समझते हैं, परामर्श क्या होता है। तो जैसे कोई भी व्यक्ति या आप ही मान लीजिए या हम ही हों, किसी भी दुविधा में फंस गया हो, जैसे कि आप जो है अभी आपको हम बताए हैं कि आपने कक्षा आठ या क्लास आठ जो है पास किया और नौ में आपको एडमिशन लेना है, तो आप कंफ्यूज हो गए कि हमको क्या आर्ट्स बैकग्राउंड से रहना चाहिए या साइंस बैकग्राउंड से रहना चाहिए या कॉमर्स बैकग्राउंड लेना चाहिए। मतलब आपने सोचा कि कौन सा बैकग्राउंड मेरे लिए सही रहेगा। तो आप इन सब बातों को किसी से डिस्कशन करने उसके पास चले गए, या मतलब आप टीचर के पास चले गए अपने, या अपने मम्मी पापा से आपने डिस्कशन किया, राय लिया कि मेरे लिए कौन सा विषय उपयुक्त रहेगा या कौन सा सब्जेक्ट उपयुक्त रहेगा। तो दोस्तों ये सभी जो क्रियाएं होती हैं, तो आप किसी के जिससे आप जा करके अपनी बात को कहते हैं और वो व्यक्ति आपको उसके क्या, उसके कुछ लाभ और हानि या उसके बारे में कुछ बताता है, उसी को हम क्या कहते हैं दोस्तों, परामर्श कहते हैं। ठीक है, समझ आएगा आपको। देखिए परामर्श का मतलब क्या हो जाएगा, कोई भी राय, सलाह, सुझाव जो दिया जाएगा किसी व्यक्ति के द्वारा किसी व्यक्ति को, तो उसी को हम दोस्तों क्या कहते हैं, परामर्श कहते हैं। समझ में आया यहाँ तक? अब देखिए आगे हम देखते हैं थोड़ा सा। देखिए तो परामर्श आपको समझ में आ गया। तो हम पढ़ रहे हैं क्या, समावेशी शिक्षा, और समावेशी शिक्षा में vishisht balak होते हैं और हमको शिक्षा ऐसे बालकों को देना है, विशिष्ट बालकों को शिक्षा देना है। तो विशिष्ट बालकों के शिक्षा देने को शिक्षित करने के लिए या शिक्षा देने के लिए हमारा परामर्श और निर्देशन दोनों की बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है दोस्तों। अब निर्देशन कुछ लोगों को भूल गया होगा, तो निर्देशन दोस्तों इसके पिछले वाले वीडियो में हम अच्छे से डिस्कशन किए हैं, उसको जा करके आप लोग देख लीजिएगा, वहां से आपको समझ में आ जाएगा निर्देशन क्या होता है दोस्तों। निर्देशन को अगर हम थोड़ा सा शॉर्ट में आपको समझाएं तो निर्देशन का मतलब ये होता है कि जैसे कोई व्यक्ति या आप ही मान लीजिए कोई किसी समस्या में, प्रॉब्लम में फंसे हैं, ठीक है, प्रॉब्लम में फंसे हैं और कोई व्यक्ति आपको उस प्रॉब्लम का या उस समस्या का समाधान बताता है कि आप ऐसे ऐसे इस कार्य को करेंगे तो इस समस्या से आप बाहर आ जाएंगे, और आपने खुद से वैसा कार्य किया और आप समस्या से बाहर आ गए, तो उसको हम निर्देशन या गाइडेंस कहते हैं। आप इंग्लिश में समझेंगे गाइडेंस, गाइडेंस किसी के गाइडेंस के में, में कोई कार्य किया जाता है, ठीक। और परामर्श का मतलब Councelling, Councelling का मतलब आप उससे अपने जीवन के सुझाव ले सकते हैं कि आप मतलब उसके बारे में आप Councelling आप समझ रहे हैं, आप मतलब उससे कोई भी सुझाव ले सकते हैं, कोई भी परामर्श ले सकते हैं, कोई भी राय मसल राय, मशवरा या सलाह ले सकते हैं, ठीक है। दोनों में दोस्तों अंतर है निर्देशन और परामर्श में, लेकिन एक vishisht balak को अगर हम शिक्षा दे रहे हैं तो शिक्षा देने में दोनों का जो है विशेष महत्वपूर्ण, बहुत ज़्यादा आवश्यकता पड़ती है दोस्तों। हमारा क्या परामर्श और निर्देशन की आवश्यकता पड़ती है। समझ में आ गया आपको परामर्श क्या होता है और निर्देशन क्या होता है, क्लियर हो गया। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए परामर्श की कुछ परिभाषा परिभाषाएं हैं। विभिन्न विभिन्न मनोवैज्ञानिक लोगों ने मिल करके कुछ परिभाषाएं दिया है, उनकी परिभाषाएं हम देख लेते हैं दोस्तों। देखिए क्या है कि डॉक्टर जयाल के अनुसार, एक डॉक्टर जयाल हमारे मनोवैज्ञानिक थे, उनके अनुसार क्या है कि मनोविज्ञान, उनके अनुसार दोस्तों सॉरी पर, परामर्श की क्या परिभाषा होती है, तो परामर्श एक प्रकार की राय देना है, अभी हम बता चुके हैं, जहां व्यक्ति स्वनिर्णय लेने में सक्षम नहीं होता है। मतलब जैसे आप ही कोई डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं तो अपने घर वालों से या अपने परिवार वालों से या अपने दोस्त से, किसी ना किसी से आप उसके बारे में डिस्कशन करते हैं, बात करते हैं और बातचीत करके एक निर्णय तक पहुंचते हैं कि हाँ हमको ये कार्य करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों उम्मीद है ये आपको समझ में आ गया होगा क्या है। दोबारा हम लोग देखें तो डॉक्टर जयाल के अनुसार, डॉक्टर जयाल के अनुसार क्या है कि परामर्श एक प्रकार की राय देना है जहां व्यक्ति स्वनिर्णय लेने में सक्षम नहीं होता है। अर्थात हम राय दे देंगे तो बच-, हमारा व्यक्ति क्या होगा, जो व्यक्ति होगा वो स्वनिर्णय अपने से कोई बात निर्णय लेने में सक्षम हो जाएगा। दूसरी परिभाषा दोस्तों हम लोग देखते हैं क्या है रोजर्स के अनुसार। और रोजर्स के अनुसार क्या है दोस्तों, रोजर्स के अनुसार क्या है कि परामर्श किसी व्यक्ति के साथ लगातार प्रत्यक्ष संपर्क की वह कड़ी है जिसका उद्देश्य व्यक्ति को उसकी अभिवृत्तियों तथा व्यवहार में परिवर्तन व्यवहार में परिवर्तन लाने में सहायता करता है। ठीक है, तो आपका सब कुछ देखेंगे, कोई भी परिभाषा रहेगा तो उसका मेन मकसद है कि आपका व्यवहार में परिवर्तन आए, आप उस कार्य को कर ले जाएं। ठीक, आप कोई भी डिसीजन लेना चाहते हो, कोई भी आप फैसला ले रहे हो, उसको आप सही ढंग से ले सकें। तो देखिए अगर दोनों परिभाषाओं को देखा जाए, एक आध दो परिभाषा दोस्तों अगर हम और आपसे बताएं तो क्या है ये सोट्रोम एवं ब्रोमर के ब्रेमर के अनुसार, एक हमारे मन, दो मनोवैज्ञानिक थे, एक सो सोट्रोम थे और एक ब्रेमर थे। इनके अनुसार एक परिभाषा निकली है, क्या है कि परामर्श को स्वसमायोजन की ऐसी प्रक्रिया माना जाता है जिसमें परामर्श लेने वाले को इस तरह सहायता दी जा सके कि वह पहले अधिक स्वनिर्देशित एवं स्व उत्तरदायी बन सके। मतलब किसी भी व्यक्ति को ऐसा सलाह देना कि वह अपने से कोई भी निष्कर्ष, कोई भी डिसीजन ले सके, उसी को हम दोस्तों परामर्श कहते हैं। समझ में आ गया आपको? ठीक है, अब देखिए अगर आप देखें इन परिभाषाओं का को, तो इन परिभाषाओं से एक निष्कर्ष निकलता है दोस्तों। क्या निकलता है? एक निष्कर्ष निकलता है। वो निष्कर्ष हमारा क्या कहता है कि आप जो है परामर्श किसी व्यक्ति को देंगे, ठीक है, क्या है कि परामर्श किसी व्यक्ति को देंगे, यह व्यक्तिगत प्रक्रिया। जैसे आप किसी दस लोग को नहीं समझाएंगे आपको क्या करना है, एक एक व्यक्ति को अलग-अलग परामर्श दिया जाता है। और परामर्श देने में क्या होता है, एक व्यक्ति परामर्श देने वाला होना चाहिए और एक व्यक्ति क्या होना चाहिए, परामर्श लेने वाला होना चाहिए। ठीक, भाई दो ही व्यक्ति रहेंगे। जैसे हमको मान लीजिए कोई कोई चीज़ समझ में नहीं आ रहा, हमको क्या करना चाहिए, तो हम किसी के पास जाएंगे, उसके पास जा कर के उससे क्या करेंगे, परामर्श लेंगे। तो पहले बात तो परामर्श एक देने वाला और एक लेने वाला, दो व्यक्ति होना चाहिए, दो व्यक्ति होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी दोस्तों आपका ये है कि जैसे मान लीजिए हमको कोई परामर्श लेना है, ठीक है, ठीक है, अगर हमको मान लीजिए कोई परामर्श लेना है, ठीक है, तो सबसे पहली बात है कि हमको अपना अपना मतलब अपने दिल की बात किसी से कहनी है, तो जब तक हमको उस व्यक्ति पर क्या विश्वास नहीं होगा, ठीक है, कि या एक दूसरे के प्रति निष्ठा नहीं होगा, या वो मेरी बात समझ नहीं सकता है, ठीक है, जब तक ये विश्वास नहीं होगा तब तक हम अपनी बात उसको कह नहीं सकते हैं। ठीक, ये समझ रहे हैं आप लोग। तो सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों क्या होता है कि आपसी विश्वास होना। जैसे आप ही लोगों कोई सीक्रेट बात है तो क्या अपने घर में मम्मी पापा से कहते हो? नहीं कहते हो। अपने क्या फ्रेंड से कहते हो? मतलब हर एक बात को कहने के लिए अलग-अलग प्रकार के व्यक्ति होते हैं। उसमें आपसी विश्वास किस प्रकार का कोई समझ रखता है, जैसे कोई फ्रेंड से मतलब दोस्ती से संबंधित बात है, ठीक है, तो, तो उसको अपने दोस्त से कहेंगे। कोई कैरियर से संबंधित बात है उसको अपने परिवार से डिस्कशन करेंगे, मम्मी पापा से कहेंगे। तो हमारा विश्वास और किससे कौन सी बात कहनी है, ये सभी चीज़ें होना जरूरी है। समझ में आ गया दोस्तों यहाँ तक। और दूसरी बात, वातावरण एवं सुविधाएं। अब देखिए वातावरण एवं सुविधाएं, इसका मतलब अगर इसका मतलब हम ना बताएं तो भी आप समझ में आ जाए, समझ ले जाएंगे। जैसे कि अगर आपको खुलकर कहने का माहौल ही नहीं दिया, मतलब जैसे आप कोई बात है, जैसे हम ही मान लीजिए किसी समस्या में हैं और हमको समझ नहीं हम करें क्या, तो हम किसी यहाँ गए लेकिन हमको बोलने का मौका नहीं दिया जा रहा है, हमको उपयुक्त, अम, वातावरण नहीं दिया जा रहा है, हमको हमारी बात कोई सही से सुन नहीं रहा है या हमको वातावरण मिल नहीं रहा है बोलने का, तो क्या होगा, वहाँ पर व्यक्ति ना सही से कह पाएगा, ना उसको क्या हो जाएगा, ना सही से उसको परामर्श मिल पाएगा दोस्तों। ठीक है, ये आपको समझ में आ गया। ठीक, और परामर्श का मतलब क्या होता है कि हम जो है किसी को, जैसे हम किसी को परामर्श दे रहे हैं या हम किसी से परामर्श ले रहे हैं, तो वो व्यक्ति हमको कुछ राय दे जिससे हम अपने खुद से, खुद से ही अपने बारे में अपना डिसीजन खुद से ले सकें, यही हमारा परामर्श होता है। समझ आ गया दोस्तों, क्लियर हो गया आपका। अब देखिए परामर्श के उद्देश्य, अगर आप इतना समझ गए होंगे तो परामर्श के उद्देश्य आराम से समझ जाएंगे। एम क्या होता है, एम क्या होता है कि किसी भी व्यक्ति को खुद से आत्मनिर्भर बनाना। जैसे कि वो किसी भी समस्या में फंसा है तो उसको क्या करना कि आत्मनिर्भर बनाना, जिससे वो अपने बारे में अच्छे से जान सके कि हमारा क्या, हम कहाँ पर, मतलब हम कौन से कार्य करने में सक्षम है, कौन से कार्य करने में सक्षम नहीं है, ये सभी परामर्श उसको देना। ठीक है, ये पहला हमारा हो गया। अगर दूसरा देखा जाए परामर्श के उद्देश्य क्या-क्या होते हैं, तो परामर्श का उद्देश्य दूसरा हमारा होगा कि परामर्श का उद्देश्य छात्र को अपनी कठिनाइयों को हल करने की योजना बनाने में सहायता करना। उसको आप सलाह देंगे कि देखो ये कार्य आपको करना है तो इसको ऐसे करोगे तो आप आराम से कर ले जाओगे। इसमें कुछ निर्देशन भी आ जाता है दोस्तों, निर्देशन परामर्श थोड़ा थोड़ा आ जाता है, लेकिन परामर्श थोड़ा सा डिफरेंट होता है होता है दोस्तों। ठीक है, आगे देखिए, परामर्श का उद्देश्य क्या है कि छात्र को अपनी विशिष्ट योग्यताओं और उचित दृष्टिकोणों का विकास करने में सहायता देना है। हम लोग पढ़ रहे हैं समावेशी शिक्षा और हमको इसमें विशेषकर विशिष्ट बालकों को ध्यान में रख करके शिक्षा देनी है। तो हमको किसी भी कोई बालक है वो विशिष्ट बालक, मान लीजिए कोई दृष्टिबाधित बालक है या वाणी बाधित बालक है या श्रवण बाधित बालक है, तो उनके उनको इस प्रकार से उनको सलाह देना, इस प्रकार से उनको क, उनका Councelling करना, ठीक है, कि वो अपने उनके अंदर क्या क्या एबिलिटी हैं उसको समझ सकें और समझ सकें उसी के अनुसार से वो अपने उसको इम्प्लीमेंट करके और वो अपने कोई भी डिसीजन हो, कोई भी निर्णय हो, उसको आगे लेकर के अपने जीवन में आगे बढ़ सके। तो दोस्तों ये हमारा क्या होता है, उद्देश्य होता है। तो परामर्श का उद्देश्य यही होता है कि कोई भी व्यक्ति हमारा समस्या में अगर हो या कोई भी व्यक्ति डिसीजन नहीं ले पा रहा हो, किसी भी व्यक्ति को सलाह की ज़रूरत हो, परामर्श मशवरा की ज़रूरत हो, ठीक है, तो इसी सबको किसी भी व्यक्ति को दे, देने की प्रक्रिया को हम दोस्तों क्या कहते हैं, परामर्श कहते हैं। अब देखा जाए तो परामर्श का उद्देश्य आपको समझ में आ गया। तो परामर्श की आवश्यकता एवं उसके क्षेत्र क्या होते हैं, परामर्श की आवश्यकता क्यों पड़ी हमारे समावेशी शिक्षा में, परामर्श की आवश्यकता क्यों पड़ी? तो दोस्तों समावेशी शिक्षा में परामर्श की आवश्यकता इसलिए पड़ी कि छात्र जो है, पहली बात तो छात्र हमारा कैसे छात्र है, विशेष विशिष्ट प्रकार के छात्र हैं, तो वे अपने निर्णय कभी-कभी नहीं ले पाते हैं। तो उनको निर्णय लेने में हम उनको शैक्षिक समस्या में, मतलब पढ़ने लिखने में कुछ निर्णय नहीं ले पाते हैं, उनको समाधान करने में, ठीक है, उनको किसी भी व्यक्ति के व्यक्ति के साथ, समाज के साथ या विभिन्न वस्तुओं के साथ उनको परामर्श दे करके, उनको सलाह दे करके समायोजन करने में, ठीक, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं क्या, विशिष्ट शिक्षा के बारे में, ठीक है, विशिष्ट के बारे में। आगे देखिए दोस्तों कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में रुचि उत्पन्न करने के लिए, बच्चे को रुचि नहीं उत्पन्न हो रहा है, बच्चा को आप पढ़ा रहे हैं, बच्चा अच्छे से पढ़ नहीं रहा, कुछ आप उसको एडवाइस देंगे, ठीक है, उसके कैरियर के बारे में बताएंगे कि इसको आपने पढ़ा, जैसे आपने आज पढ़ रहे हैं तो जैसे आप लोग आज पढ़ रहे हैं तो आगे चलकर क्या बन जाएंगे, टीचर बन जाएंगे, तो आपका क्या है, एक सलाह है, आप खुद से लिए होंगे या कोई आपको दिया होगा। तो इसी प्रकार से आप जो है आप जो है बच्चों को सलाह दे सकते हैं उनके। अब क्या होगा, बच्चा जब इसके बारे में समझेगा, कुछ अपने से समझेगा, सोचेगा, तो उसको रुचि उत्पन्न होगा। आगे देखिए, अधिगम विधियों संबंधी परामर्श, मतलब कुछ कुछ विधियां जो है, कुछ कुछ अधिगम विधियों में परिवर्तन लाने के हो तो शिक्षकों को आप परामर्श दे सकते हैं। आगे देखिए, अधिगम कौशल संबंधी परामर्श, तो ये सभी परामर्श हम दे सकते हैं। ये सभी हमारा क्या होता है, आवश्यकता पर, मतलब इसीलिए हमारा परामर्श की आवश्यकता पड़ी। क्या, किस लिए परामर्श की आवश्यकता, बच जो है विशिष्ट बच्चों के, हमारा विशिष्ट बच्चों में परिवर्तन आए, उनको वो सीखने में आगे रखें, उनको रुचि हो, ठीक है, उनके अनुसार जो है उनके शिक्षण अधिगम सामग्री लाया जाए, तो ये सभी हमारा आवश्यकता हुई परामर्श को लाने की। अब देखिए परामर्श के क्षेत्र कौन कौन से होते हैं, किस किस प्रकार के व्यक्तियों को परामर्श देने की आवश्यकता होती है। दुर्व्यवहार, दुर्व्यवहार मतलब है कि एक ऐसा व्यक्ति जो गलत व्यवहार कर रहा है, तो गलत व्यवहार करने वाले व्यक्ति को अगर आप सलाह देंगे, ठीक, उसको समझाएंगे, तो हो सकता है उसके अंदर क्या कुछ भाव भावात्मक परिवर्तन आए, ठीक है, और कुछ मतलब कुछ ना कुछ उसके अंदर परिवर्तन आ जाए और वो सुधर जाए, ठीक हो जाए। व्यसन, व्यसन मतलब क्या होगा, कोई व्यक्ति जैसे शराब पी रहा है, ड्रग्स, व्यायाम नहीं कर रहा है, ठीक है, या जुआ या खरीदारी, ठीक है, तो ये सभी हमारी समस्याएं क्या इस ये सभी को हम परामर्श के द्वारा दूर कर सकते हैं। क्रोध, क्रोध प्रबंध, किसी व्यक्ति को गुस्सा बहुत ज़्यादा आ रहा है, आप उसको जो है सलाह देंगे, गुस्सा करना गलत बात होती है, गुस्सा नहीं करनी चाहिए, तो उसके द्वारा हो सकता है। शोक और नुकसान, कोई व्यक्ति है डिप्रेशन में, जैसे कुछ लोगों का क्या हो जाता है दोस्तों, ब्रेकअप हो जाता है, तो क्या होता है बेचारे शोक में डूब जाते हैं। उनको आपको जैसे आपके कोई फ्रेंड हो गया तो आप क्या करेंगे, उनको एक एडवाइस देंगे ना कि देखो ये सबसे कुछ नहीं होने वाला है, पढ़ाई कर लो और टीचर बन जाओ, नौकरी पा लो, सब क्या हो जाएगा, सब समस्या जो है सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो इन सब चक्कर में नहीं पड़ो, सबसे अच्छी बात है पढ़ाई करो और नौकरी पा जाओ। चलिए आगे देखिए दोस्तों, डिप्रेशन, डिप्रेशन लोगों को होता है कैसे, कुछ लोगों को फ्यूचर को लेकर डिप्रेशन होता है, बहुत कुछ चीज़ों को लेकर डिप्रेशन हो जाते हैं। भोजन विकार, लोग भोजन सही से नहीं खाते हैं, फास्ट फूड खाने लगते हैं, जिससे उनके अंदर अंदर दोस्तों क्या मोटापा आ जाता है, विभिन्न प्रकार की प्रकार की बीमारियां आ जाती हैं दोस्तों। आगे देखिए रिश्ते, ये तो दोस्तों आप लोग अच्छे जानते होंगे। रिश्ते युगल की परामर्श, जैसे कि पति पत्नी है उनके बीच में क्या होता है, ठीक से परामर्श नहीं हो पाता है। तलाक, तनाव, ये सभी जो है इनका क्या हो सकता है दोस्तों, परामर्श के द्वारा इनका समाधान किया जा सकता है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होता होगा परामर्श क्या होता है, आपका पूरा पूरा टॉपिक क्लियर हो गया होगा। अब दोस्तों आपका वीडियो जल्दी से जल्दी कंप्लीट करा दिया जाएगा। इसके आगे ये पूरा आपका ये समावेशी शिक्षा का पूरा कंप्लीट होने के बाद आपका पूरा जो है आपका सोशल और इसके बाद जो है जो जो सब्जेक्ट आप कहेंगे डिमांड करेंगे उसका पूरा कंप्लीट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो पसंद आ गई आई होगी दोस्तों, और चैनल को आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा दोस्तों, और सब्सक्राइब अपने दोस्तों के पास वीडियो को शेयर कर दिया होगा दोस्तों। तो दोस्तों इसी प्रकार से प्यार बनाए रखिए, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।